तो देखिए फ़िलहाल अभी ये दिखा रहा है बैटरी परसेंटेज 100% और रेंज शो कर रहा है 100, जो कि अभी ये नॉर्मल मोड का शो कर रहा है। तो फिलहाल फ्रेंड्स इसको अभी हम 40 के स्पीड में क्रूज़ कर रहे हैं। अपने डेस्टिनेशन तक हम पहुंच पाते हैं या नहीं, या बीच में हमें चार्ज करना पड़ेगा। और मेरा हाफ ऑफ the journey अभी कंप्लीट हो चुका है एंड बैटरी परसेंटेज शो कर रहा है 62%। ये व्यू कितना सुंदर लग रहा है, सामने ये सूरज एंड मेरा ये ola. जो लोग चाईबासा एंड वेस्ट सिंहभूम से हैं उन्हें ये पक्का पता होगा कि ये कौन सा नदी है। एंड यहाँ से हैवी व्हीकल्स की एंट्री होती है Rungta steel. Hi guys, welcome to another blog. तो आप लोग जैसे मेरे पीछे देख सकते हैं मेरा new Ola X1 X Plus, जो कि अभी एक मंथ हो चुका है इसे लिए हुए और तकरीबन ये 750 से 800 किलोमीटर चल चुकी है। तो आज हम इसके टेस्ट करने वाले हैं, रेंज टेस्ट। और अभी हम स्कूटी को लेकर जाने वाले हैं झिंगपानी, जो कि तकरीबन 85 से 90 किलोमीटर है। तो देखते हैं कितना दूर तक ये चल पाता है और कितना ये माइलेज देता है, सॉरी कितना ये रेंज देता है। और आप लोगों को बता दें ये है Ola X1 X Plus without key. देखिए इसमें की वगैरह है नहीं। तो देखिए फ़िलहाल अभी ये दिखा रहा है बैटरी परसेंटेज 100% और रेंज शो कर रहा है 100, जो कि अभी ये नॉर्मल मोड का शो कर रहा है। और देखिए ये ओडोमीटर में शो कर रहा है 729 किलोमीटर्स। तो चलिए चलते हैं हम, शाम के बज रहे हैं 16:43। फ़िलहाल अपना ये जर्नी का शुरुआत किए हैं इको मोड में। तो फ़िलहाल फ्रेंड्स इसको अभी हम 40 के स्पीड में क्रूज़ कर रहे हैं और देखिए एंड मेरे ये जर्नी रहने वाला है बारेडी से झिंगपानी, जो कि एज़ पर गूगल मैप दिखा रहा है 85 किलोमीटर। एंड हाँ, आप लोग बता दें कि ये जो हम जर्नी है ये हम इको एंड नॉर्मल मोड में ही करेंगे, क्योंकि स्पोर्ट्स मोड में फ्रेंड्स रेंज थोड़ा कम देगा, इस वजह से ये नॉर्मल एंड इको में ही रहेगा। और आप लोग इस ब्लॉग का इंटरेस्ट ज़रूर देखिए, अपने डेस्टिनेशन तक हम पहुंच पाते हैं या नहीं, या बीच में हमें चार्ज करना पड़ेगा।
मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है।
हाँ, मेरे को भी हो रहा, देखिए ना।
फ्रेंड्स तो हम टाटा नगर रेलवे स्टेशन पहुंच गए हैं और ये टाटा नगर रेलवे स्टेशन क्रॉस कर रहे हैं। और देखिए ये 91% दिखा रहा है बैटरी, जो कि 7.5 किलोमीटर चल चुका है। ये रहा टाटा नगर रेलवे स्टेशन। फिलहाल अभी थोड़ा ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा है।
और यहाँ से तकरीबन 80 किलोमीटर और चलना है मुझे। तो चलिए देखते हैं और आपको बताएंगे कैसा रहेगा फीडबैक ola स्कूटी का। ola लेना वर्थ है या नहीं आप लोगों को इस ब्लॉग के एंड में मालूम पड़ जाएगा, तो आप लोग इस ब्लॉग पे बने रहिए। फ्रेंड्स, तो अब हम क्रॉस कर रहे हैं सुंदर नगर थाना और देखिए यहाँ से हाता तकरीबन 14 किलोमीटर है। हमें जाना है हाता के साइड, ये रास्ता चल जाएगा जादूगोड़ा। और देखिए अभी तक की जर्नी जो है 11.5 किलोमीटर हो चुकी है और बैटरी परसेंटेज जो अभी शो हो रहा है वो हो रहा है 88%। और आज का मौसम देखिए कितना अच्छा लग रहा है मौसम। अब तक तो फिलहाल कुछ प्रॉब्लम आया नहीं है। और अब हम ये हाईवे पकड़ लिए हैं, सिटी से निकल चुके हैं बाहर। एंड अब करेंगे क्रूज कंट्रोल ऑन, जो कि ये आर बटन दबाने से होती है। तो ये देखिए ये हो गया है मेरा क्रूज कंट्रोल ऑन, जो कि आप इसका इंडिकेशन देख सकते हैं। यहाँ पे ये ब्लू कलर का लाइट शो हो रहा होगा फ्रेंड्स यहाँ पे आपको। ये है क्रूज कंट्रोल ऑन। और अभी मेरा स्कूटी हो रहा है क्रूज। एंड अब तक so far so good. And हम चले जा रहे हैं। हाँ, थोड़ा स्पीड थोड़ा कम है क्योंकि मुझे रेंज भी तो निकालना है फ्रेंड्स। आप लोग ये व्यू देखिए फ्रेंड्स एंड आप लोग मौसम को जस्ट फील करिए, क्या मस्त लग रहा होगा। साइलेंट गाड़ी एंड ये मस्त सा view and long journey. And ये जर्नी का एंड क्या होगा वो तो मेरे को भी नहीं पता, कहाँ तक पहुँचते हैं, घर पहुँचते हैं या नहीं पहुँचते हैं फ्रेंड्स। आज ola का रेंज टेस्ट ज़रूर होगा एंड ola लेकर के सही किया है या नहीं यह साबित हो जाएगा। अभी तक 21.3 किलोमीटर चल चुके हैं एंड ये रेंज शो कर रहा है 80% 100 किलोमीटर्स, जो कि इको मोड का है ये। एंड अब तक तो जर्नी बहुत अच्छा रहा है। हाँ, बट थोड़ा स्पीड मेंटेन कर रहे हैं 40 to 45, तभी ये रेंज निकल कर आ रहा है, वरना रेंज और कम हो जाता। फ्रेंड्स, तो अब हम हाता पहुंच गए हैं और यहाँ से तकरीबन और 60 किलोमीटर और जाना है मुझे। और अब हम लेंगे यहाँ से राइट टर्न।
और तकरीबन 26 किलोमीटर चल चुके हैं और अभी रेंज दिखा रहा है 75 किलोमीटर और जहाँ से जाना है 60 किलोमीटर और, जो कि है झिंगपानी। और फिलहाल देखिए यहाँ से चाईबासा अभी और 40 किलोमीटर है। इस ट्रिप में थोड़ा ऑफ रोडिंग भी शामिल है क्योंकि डाइवर्जन का काम चल रहा है। देखिए यहाँ पे ये एक ब्रिज बन रहा है, तो यहाँ पे एक डाइवर्जन दिया गया है। एंड देखिए मेरा जो डेस्टिनेशन है झिंगपानी, वो यहाँ से 59 किलोमीटर है। फ्रेंड्स आप लोग ये व्यू देखिए, ये व्यू कितना सुंदर लग रहा है। सामने ये सूरज एंड मेरा ये ola. एंड आप लोग सिर्फ ये व्यू को बस इमेजिन करिए। शायद ये कैमरा में ढंग से कैप्चर नहीं हो पा रहा होगा, बट सामने से वाकई में बहुत ही सुंदर लग रहा है। गाइस तो आप लोगों को बता दें कि हम हाता में एक ब्रेक ले लिए थे, जहाँ से थोड़ा छेना पोड़ा लेना था पुन्नू के लिए, उसे पसंद है छेना पोड़ा। और वहाँ से जो है मेरा ये ट्रिप मीटर जो है वो ज़ीरो हो गया था। और उसके बाद हाता से निकलने के बाद हम 10 किलोमीटर चल चुके हैं और अभी फ़िलहाल राजनगर पहुंचने वाले हैं। और टाइम हो रहा है शाम के 6:04 और अपना स्पीड जो है मेंटेन रखे हैं 40 to 45। And Chaibasa पहुंचने के बाद ब्रेक लेंगे फ्रेंड्स, थोड़ा चाय वगैरह पियेंगे एंड फिर आगे कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि हम चाह रहे हैं कि सूरज ढलने से पहले अपना जर्नी आधा से ज़्यादा कंप्लीट कर लें। रुक गए थे थंबनेल के लिए, अपना फ़ोटो शूट करने के लिए, और ये नज़ारा बहुत ही सुंदर था, तो इसलिए यहाँ पे रुकना बहुत ज़रूरी था थंबनेल के लिए फ़ोटो शूट। और देखिए फिर से ये ट्रिप मीटर जो है ज़ीरो हो गया है एंड रेंज जो शो कर रहा है 64% शो कर रहा है, 80 किलोमीटर रेंज। फ्रेंड्स तो फिलहाल अभी हम क्रॉस कर रहे हैं राजनगर, जो कि ये खरसावां डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। और मेरा हाफ ऑफ the journey अभी कंप्लीट हो चुका है, जो कि आप लोग ओडोमीटर में देखे होंगे 729 किलोमीटर्स था, जो कि अभी 770 किलोमीटर्स हो चुका है। एंड बैटरी परसेंटेज शो कर रहा है 62%। एंड अब तक तो फ्रेंड्स आपको हम हाईली रिकमेंड करेंगे ola, बट हाँ आप लोग अगर हाईवे जा रहे हो तो आप लोग अपना रेंज देख लेना, क्योंकि अभी तक उतना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं हुआ है, जिस कारण से आपको चार्जिंग पॉइंट वगैरह नहीं मिलेगा।
और मेरा जो डेस्टिनेशन है वो है 90 किलोमीटर के आसपास है और इसका रेंज शो करता है 125 किलोमीटर इको में एंड 100 किलोमीटर नॉर्मल में। ये देखिए पेट्रोल पंप, विदाउट तेल भरे हम अपना स्कूटर को लेके चलते जा रहे हैं। बहुत ही अच्छा फील हो रहा है कि हम अभी तक पेट्रोल वगैरह के लिए नहीं रुके हैं। शाम होने वाला है फ्रेंड्स एंड सूरज भी अब डूबने वाला है एंड अंधेरा होने वाला बहुत जल्द, इसलिए अब थोड़ा स्कूटर को थोड़ा खींचना पड़ेगा। एंड अब इको से नॉर्मल में करते हैं। ये आ गया नॉर्मल मोड एंड अब थोड़े से खींचना पड़ेगा वरना अंधेरा हो जाएगा। अंधेरा तो ऐसे भी हो जाएगा बट थोड़ा घर में जल्दी पहुंचना है। गाइस तो आप लोग को क्रूज कंट्रोल का एक फीचर दिखाते हैं। ये देखिए मेरा स्कूटर अभी चल रहा है 43-45 का रेंज स्पीड में एंड देखिए अभी इस स्पीड में हम ये क्रूज सेट कर देते हैं। ये देखिए क्रूज सेट हो गया एंड देखिए मेरा हैंडल, ये ऑटोमेटिक स्कूटर क्रूज हो रहा है। बट ये रिकमेंडेड नहीं करेंगे फ्रेंड आप लोग को। अगर आप लोग क्रूज कंट्रोल सेट कर देते हैं तो आपका हैंडल भी देखिए मूव नहीं करेगा, हैंडल भी आपका स्ट्रेट चलता रहेगा। ये फीचर अच्छा है ola में बट रिकमेंडेड नहीं है बिल्कुल भी। तो आप लोग इसे ट्राई मत करिएगा जब तक आप लोग अच्छे से स्कूटर चलाना ना सीख जाते हो। बहुत ही सही टाइम चुने हैं फ्रेंड्स अपना हम ola को राइड करने के लिए लॉन्ग ट्रिप पे, क्योंकि ये व्यू देखिए आप लोग, आसमान का व्यू एंड ये पहाड़, जंगल, वाह अमेजिंग। फ्रेंड्स तो फिलहाल अभी हम चाईबासा पहुंचने वाले हैं और अभी देखिए ये रुंगटा स्टील, जो कि रुंगटा जी का स्टील प्लांट है, और ये अभी क्रॉस कर रहे हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा प्लांट बन रहा है ये और बहुत ही बड़ा है। ये देखिए ये स्टील प्लांट। तो शाम के 6:45 बजे अब हम ये क्रॉस कर रहे हैं कुज्जू रिवर। ये देखिए कुज्जू, जो लोग चाईबासा एंड वेस्ट सिंहभूम से हैं उन्हें ये पक्का पता होगा कि ये कौन सा नदी है। नज़ारा देखिए काफ़ी सुंदर लग रहा है, मनमोहक, वाह। एंड एक और नया ब्रिज भी बन रहा है जस्ट इसके बगल में, इसका अभी कंस्ट्रक्शन का काम जारी है। तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए अब हमें मुड़ना है लेफ्ट, जो कि झिंगपानी यहाँ से अब दिखा रहा है 19 किलोमीटर एंड स्ट्रेट चल जाएगा चाईबासा टाउन, बट हम ले रहे हैं ये बाईपास वाला road.
Continue for 2 kilometers.
कंटिन्यू फॉर 2 किलोमीटर्स, उसके बाद फिर से नेक्स्ट लेफ्ट। और अब यहाँ से मात्र 20 किलोमीटर और जाना है, जो कि है घर झिंगपानी। फ्रेंड्स तो अब हम पहुँच गए हैं टाम्बो चौक, जो कि चाईबासा में स्थित है। और यहाँ पे थोड़ा अब रुकेंगे और चाय वगैरह पियेंगे एंड फिर अपने जर्नी को कंटिन्यू करेंगे। एंड देखिए ये पूरा लगा हुआ है बाज़ार, अच्छा खासा भीड़ है यहाँ पे टाम्बो चौक। तो ये देखिए ये है चाईबासा टाटा कॉलेज। एंड अभी ये क्रॉस कर रहे हैं फ्रेंड्स, टाम्बो चौक से निकल चुके हैं। एंड सामने ये बना हुआ है डीसी ऑफिस। एंड काफ़ी अंधेरा हो गया है, बट आप लोग लाइट देखिए, ola का लाइट बहुत ही गजब है, इसका पूरा उजाला कर देता है। चाईबासा का संत जेवियर स्कूल। अब देखिए यहाँ से झिंगपानी मात्र 16 किलोमीटर रह गया है। एंड हम ये अब बाईपास भी क्रॉस कर गए हैं। एंड बहुत ही अच्छा लग रहा है जब हम फ्यूल स्टेशन ऐसी क्रॉस कर रहे हैं बिना तेल भरवाए। वाह गजब का फीलिंग है। गाइस तो 60 किलोमीटर का जर्नी कवर करने के बाद फिलहाल अभी रुके हैं चाईबासा में। जस्ट क्रॉस करने के बाद एक छोटा सा शॉप में गपशप, यहाँ पे खाने वाला चिकन चिली। और अभी तक का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा ola का। तो आप लोग इस ब्लॉग पे बने रहिए, घर जाने के बाद अगर पूरा रिव्यू देंगे कैसा रहा कैसा था ट्रिप। आखिर गाइस तो वहाँ से chicken chilli and cold drink पीने के बाद वापस निकल गए हैं। और बस अब यहाँ से मात्र बचा है 15 किलोमीटर, जो कि है घर झिंगपानी। और अगर आप लोग यहाँ तक ब्लॉग देख ही लिए हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना फ्रेंड्स। अगर बस यहाँ से कटना है हमें राइट। ये रोड जो है फ्रेंड्स प्रधानमंत्री सड़क योजना के तहत बनाया गया है। 33% बैटरी बचा है। लाइटिंग बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स, आप लोग रात के अंधेरे में इसे आप लोग जरूर कंसिडर कर सकते हैं, पूरा उजाला कर देता है। और बस यहाँ से अब 1 किलोमीटर बचा है घर। और रेंज देखिए, रेंज शो कर रहा है 23 का एंड 21% अभी भी बैटरी हेल्थ है। तो फ्रेंड्स अब हम बस कॉलोनी इन हो गए हैं एंड घर लगभग पहुंच ही गए हैं। एंड देखिए ये ओडोमीटर में जो मेरा शो कर रहा है टोटल 811 किलोमीटर चल चुके हैं, जो कि होता है 82 किलोमीटर्स, क्योंकि घर से निकलने टाइम उस टाइम था 729 kilometres. And battery percentage show कर रहा है 19% का। एंड रेंज शो कर रहा है 22 किलोमीटर, मतलब अराउंड 100 किलोमीटर का रेंज देगी ये स्कूटर, जो कि बहुत ही सही है। एंड मेरा एवरेज स्पीड जो रहता था वो अराउंड 45 टू 40 और 50 में इसको हम क्रूज़ करते हुए लेकर गए हैं हाईवे में। एंड 100 का रेंज बहुत ही सही है। तो चलिए चलते हैं घर के अंदर।
गाइस तो चलिए अब घर पहुंच गए हैं। देखिए किस तरह से होता है मेरा स्वागत घर में। एंड देखिए ये एक पैर मेरा घुस रहा अंदर, ये देखिए एक हाथ में आ गया मीठा, और ये देखिए मेरा दूसरा पैर अंदर गया, और ये केक। वाह वाह दीदी वाह। अरे शक्ल दिखाओ अपना। अरे
नहीं बोले ना, उपनू बनाइए।
अब इन लोगों को लग रहा शर्म। एंड तो चलिए फाइनली अब हम घर आ गए हैं। सुनो हाय कर दो, पापा आके घर बोल दो।
पापा क्या
तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। और अगर आप लोगों को ये ब्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा। एंड हाँ, ola लेना एकदम वर्थ है एंड आप लोग भी जरूर प्रीफर करिएगा ola को। एंड हाँ, एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, अगर आप लोग हाईवे में निकलते हैं तो आप लोग अपना रेंज जरूर देख लें एंड कितना आपको डिस्टेंस ट्रैवल करना है वो चीज़ जरूर ध्यान में रखें, क्योंकि अभी तक इंफ्रास्ट्रक्चर उतना डेवलप नहीं हुआ है, तो आपको चार्जिंग पॉइंट गाँव वाले एरिया से आपको नहीं मिलने वाला है। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान में जरूर रखिएगा। तो चलिए keep watching keeping memories, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, स्वस्थ रहिए।
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.